नमस्कार आप सभी का, बहुत बहुत आपका स्वागत है, अभिनंदन है। जब आपका एडमिशन हो जा रहा है तो Physical Verification की भी बात हम इसमें करना बहुत जरूरी है कि किन किन का Physical Verification होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए है। allahabad University जो CUET UG के जो बच्चे हैं उनके लिए बहुत जरूरी वीडियो है कि Physical Verification कहाँ कहाँ Main Campus और कॉलेज के साथ साथ हम सारी चीजें आपसे डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले आप वीडियो को अंत तक टेलीग्राम allahabad University ज्वाइन कर लीजिए, साथ ही साथ इंस्टाग्राम का भी हमारा पेज है उसको भी ज्वाइन कर लीजिए। Physical Verification का मतलब तब होता है जब आपका एडमिशन हो जाता है, जब आपका एडमिशन हो जाता है। सारे कॉलेज की एक ही वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, कैंपस की भी डिस्कस करेंगे कि किसका किसका होता है, पिछले साल किसका किसका हुआ था, इस बार किसके किसके होने की संभावना है और कहाँ पे Physical Verification मस्ट है, ये बात जान लीजिए। सबसे पहले Main Campus की बात करते हैं। Main Campus की बात करते हैं। जिन बच्चों का एडमिशन हो जा रहा है, जिनका एडमिशन कंप्लीट हो गया है, जो यूनिवर्सिटी की फीस सबमिट कर दिए हैं, वो बच्चे जान लीजिए कि आपका एडमिशन हो गया। कुछ कोर्सेज बड़े हैं जैसे बीए, बीएससी, बीकॉम, यहाँ पे Physical Verification Main Campus में नहीं होता है। आप एक बार जान लीजिए, आपका इनरोलमेंट होता है, इनरोलमेंट होता है। आप अपने डिपार्टमेंट में जो आपको सब्जेक्ट अलॉट हुए हैं, आप अपने डिपार्टमेंट में जाके अलग अलग डिपार्टमेंट, जैसे बीए में तीन सब्जेक्ट अलॉट हुए होंगे, फिलोसफी, ज्योग्राफी, हिंदी, जो भी है। बीएससी में तीन सब्जेक्ट आपके अलॉट हुए होंगे, बीकॉम में आपको बीकॉम डिपार्टमेंट यानी कॉमर्स फैकल्टी जाना है। तो ये बात है। यहाँ पे कोई फिजिकल भी वेरिफिकेशन नहीं होता है। इसका मतलब ये है यहाँ के बच्चे अगर अपना एडमिशन ले चुके हैं तो वो अब धीरे धीरे प्रयागराज आना अपना शिफ्ट करें। यहाँ पे सीधे इनरोलमेंट होता है। अब वो इनरोलमेंट कब होगा? जब आपकी क्लासेज स्टार्ट हो जाएंगी, जब ये क्लासेज स्टार्ट हो जाएंगी या डिपार्टमेंट से जब सूचना आ जाएगी तब आपको आके अपने डिपार्टमेंट में इनरोलमेंट करवाना है। अब ये सूचना कैसे पता चलेगी? ये सूचना हमसे पता चलेगी, मैं आपको बता दूंगा अपने टेलीग्राम या यूट्यूब पे कि कब आपको आना है। लेकिन अब धीरे धीरे आप आना अब शिफ्ट करिए। इसके बाद बात करते हैं Main Campus के कुछ और कोर्सेज की, जैसे प्रोफेशनल कोर्सेज हुआ। प्रोफेशनल कोर्स की जैसे बात करें, प्रोफेशनल कोर्स में जैसे BA media study, B Voc food processing, B Voc media production, BA disaster management का एक कोर्स है, बीसीए हुआ, बीबीए एमबीए हुआ। तो यहाँ पे आपको सूचना जारी की गई है। यहाँ पे सबसे पहले आपका एडमिशन होगा ऑनलाइन, जो एडमिशन हो रहा है यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन एडमिशन हो रहा है। यहाँ पे यूनिवर्सिटी ड्यूज कट रही है। यूनिवर्सिटी ड्यूज का मतलब आप समझ रहे हैं, इसमें पीछे वाले में हम बीएफए और उसका भी लिख लेते हैं, बीपीए और बीएफए का भी बहुत ज़्यादा फीस नहीं है।
यहाँ पे यूनिवर्सिटी ड्यूज कट रही है। जैसे बीए मीडिया स्टडीज में किसी बच्चे का एडमिशन हुआ होगा तो उसको पचपन सौ या जो भी फीस होगी वो सबमिट किया होगा, लेकिन ये पूरी फीस नहीं है, ये आपकी एग्जामिनेशन फीस सारी चीजें इसमें इंक्लूड करके यूनिवर्सिटी ड्यूज इसे कहते हैं, ये कटा होगा आपको। इसके बाद इसके बाद अगर आपका एडमिशन अब हो चुका है, अगर आपने फीस को पेमेंट कर दिया है, तब आपको अपने डिपार्टमेंट आना पड़ेगा ऑफलाइन रूप से। ऑफलाइन फॉर्म में आप डिपार्टमेंट आएंगे। ये कब आएंगे? जब आपका एडमिशन हो जाएगा उसके तुरंत एक आध दो दिन बाद आप आना शुरू कर दीजिए, वरना अगर आप फाइनल फीस नहीं सबमिट करेंगे तो आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। जैसे बीए मीडिया स्टडीज को जो फीस है वो शायद सत्ताईस हजार या बत्तीस हजार है, कुछ ऐसी है, तो ये पर सेमेस्टर की फीस है। तो आपको आके वहां पे ऑफलाइन रूप में गूगल पे के माध्यम से या डीडी के माध्यम से अपने डिपार्टमेंट, यानी कि जैसे बीए मीडिया स्टडीज और बी वॉक मीडिया प्रोडक्शन, ये मीडिया डिपार्टमेंट है, centre of media studies CMS, यहाँ पे आपको जाना पड़ेगा। बी वॉक फूड प्रोसेसिंग और ये जो डिपार्टमेंट है ये आपको मिलेगा साइंस फैकल्टी में, आईपीएस डिपार्टमेंट में, यहाँ जाना पड़ेगा। बीबीए एमबीए के जो बच्चे हैं उनको मनेरिबा में जाना पड़ेगा, मनेरबा यानी कि कॉमर्स फैकल्टी में जाना पड़ेगा। वहां पे जाके जो इनकी फीस है वो डीडी के माध्यम से या गूगल पे के माध्यम से जमा करेंगे। इसकी सूचना भी आई थी, इन बच्चों को भी सूचना दिया जा रहा है। लेकिन अगर आपका एडमिशन हो गया है तब आप यहाँ पर आकर के अपना जो है वो करिए, क्या करिए, फीस को सबमिट करिए ऑफलाइन फॉर्म में। ऑफलाइन फॉर्म में जब आप आएंगे तो सारे डॉक्यूमेंट के साथ आइएगा, CUET UG का स्कोर कार्ड, उसके बाद फिर एडमिशन कार्ड, फी रिसिप्ट आपको लेने आनी ले आनी पड़ेगी, फोटो, आधार कार्ड, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, जो भी CUET UG के रजिस्ट्रेशन के टाइम में लगा है, allahabad University के रजिस्ट्रेशन, सब कुछ आपको लेकर आना है। ऑफलाइन फॉर्म में आप जाएंगे अपने डिपार्टमेंट में और अपना फिर वहां फीस सबमिट करेंगे, अपना वेरिफिकेशन करवाएंगे। ये प्रोफेशनल कोर्स की बात करें जिनकी फीस बहुत ज्यादा है। ये Main Campus की मैंने बात कर ली, अब ध्यान से सुनिए आप। इसके बाद हम बात करते हैं किसकी, कॉलेज की। कॉलेज का जो प्रोसेस है, देखिए जहां जिस कॉलेज में ऑफलाइन रूप में एडमिशन हो रहा है पहले हम उसकी बात करते हैं। जैसे इलाहाबाद डिग्री कॉलेज एडीसी है, एसएस खन्ना है, आर्य कन्या है, जगत तारन है, आरटीएमएम यानी राजेश टंडन महिला महाविद्यालय। यहाँ पे ऑफलाइन फॉर्म में एडमिशन अभी चल रहे हैं। यहाँ जब आप यहाँ पे ऑफलाइन एडमिशन लेने जाएंगे तो वही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका एडमिशन एक साथ हो जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका और एडमिशन आपका एक साथ ही माना जाएगा, तो इसके लिए आपको अलग से कोई वेरिफिकेशन नहीं करवाना पड़ेगा। जैसे एडीसी की जिस दिन कट ऑफ आ रही है उसके दूसरे दिन ऑफलाइन फॉर्म में एडमिशन हो रहा है। एसएस खन्ना में पहले आपको जाके फॉर्म लेना पड़ रहा है, फिर आपको फॉर्म भर के सबमिट करके सारे डॉक्यूमेंट के साथ फिर आपका एडमिशन हो रहा है। आर्य कन्या भी, भी ऐसा प्रोसेस, जगत तारन में भी पहले ऑनलाइन साइट पे इसका वो आएगा तो आप फॉर्म भरेंगे, तब आपको ऑफलाइन रूप से आके कॉलेज में अपने सब्जेक्ट अलॉटमेंट को करवाना होगा।
आरटीएमएम में भी ऐसा प्रोसेस है, ऑफलाइन रूप में हो रहा है। तो यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का कोई लोचा ही नहीं है, Physical Verification का। अब हम बात करते हैं कुछ ऐसे कॉलेज जो जैसे आईएसडीसी, सीएमपी, पीसीसी, एसपीएम, ये चार कॉलेज की बात कर रहे हैं हम। आईएसडीसी में ऑनलाइन एडमिशन हो रहा है, सीएमपी में सब में ऑनलाइन एडमिशन हो रहा है, यानी कि ऑनलाइन मोड में एडमिशन हो रहा है। आईएसडीसी की कट ऑफ निकली, दूसरे दिन इसका एडमिशन हो रहा है, ऑनलाइन साइट पे हो रहा है आईएसडीसी की, सीएमपी की वेबसाइट पे भी हो रहा है, सीएमपी का, ईसीसी की और एसपीएम का भी। ये सारी चीज अभी एसपीएम का शायद नहीं स्टार्ट है, जब स्टार्ट होगा तो मैं बता दूंगा। अभी जब तक वीडियो बन रहा है तब तक नहीं स्टार्ट है। आईएसडीसी की कट ऑफ आई, अभी एडमिशन प्रोसेस चल रहा है। यहां से नोटिस जारी होगी, नोटिस आएगी, नोटिस ये आएगी कि जब आपका एडमिशन हो जाएगा तो ये आएगी कि 12 तारीख या 13 तारीख, एक, एक हम आपको एग्जाम्पल दे रहे हैं, इस दिन आकर के बीए के बच्चे अपना ऑफलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कॉलेज में करवाएं, तो उस दिन आपको आना पड़ेगा बाबू। बीएससी के बच्चे इस दिन आके करवाएं, बीकॉम के बच्चे इस दिन आके करवाएं, तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यहाँ पे होगा, उसकी अलग से डेट आएगी, अलग से डेट आएगी जब आपका एडमिशन प्रोसेस अंतिम चरण में होगा, लास्ट स्टेज, स्टेज पे होगा, तब उसकी डेट आएगी। तो अभी आपको परेशान नहीं होना है, जब भी ये होगा आप इंस्ट्रक्शन को पढ़ते रहिए, जब अपने एडमिशन के साथ जब आप रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं, जब तक आप इसको वेरिफिकेशन नहीं करवाएंगे तब तक एडमिशन आपका फाइनल नहीं माना जाएगा इन चार कॉलेज में। ये जान लीजिए, चार कॉलेज ऐसे हैं, फोर कॉलेज में। तो ये पूरा हम ऑफलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की पूरी सूचना हम आपको दे दे रहे हैं। मान लीजिए कि आईएसडीसी में किसी ने बीकॉम में एडमिशन करवाया, तो अभी उसका एडमिशन हो गया है, फिर एक लिस्ट मतलब एक नोटिस आएगी कि इस दिन फला दिन बीकॉम के बच्चे आके इतने बजे से इतने बजे कॉलेज में आके वेरिफिकेशन करवाएं, तो आपके ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज जाना होगा उसी दिन जिस दिन बुलाया जाएगा आपको। सीएमपी में है तो वहां पे जो नोटिस लिखा गया है कि दो दिन बाद आइए, जैसे भी आइए, जब उसका भी आएगा कि इस दिन इस दिन बीए का है, इस दिन बीकॉम का है। ईसीसी में भी होता है अलग से डॉक्यूमेंट की इस दिन बीए का हो रहा है, इस दिन बीकॉम का हो रहा है, इस दिन बीएससी का हो रहा है। तो पहले एडमिशन तो अभी स्टार्ट ही हुआ है, जब एडमिशन ये हो जाएगा उसके बाद फिर आपका वेरिफिकेशन होगा। ये पूरा का पूरा प्रोसेस मैंने ऑफलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का आपके सामने रख दिया। allahabad University main campus के बीए बीएससी बीकॉम के बच्चों को नहीं परेशान होना है, उनका वेरिफिकेशन होता नहीं क्योंकि बहुत ज्यादा बच्चे रहते हैं Main Campus के लिए, क्योंकि वो सारी चीजें पहले से ही वेरीफाई हो रही हैं। लेकिन प्रोफेशनल जो कोर्सेज है वहां पे आपको अलग से फीस सबमिट करनी पड़ती है, जो कोर्स की फीस रहती है, तो उसके लिए आपको डिपार्टमेंट में जाके विजिट करना पड़ेगा। और अब अगर आपका एडमिशन हो गया तो अपने डिपार्टमेंट आप जाना आप शुरू कर दीजिए। ये पूरा का पूरा होल प्रोसेस मैंने आपको समझाया है। अगर इसके बाद भी किसी बच्चे को कोई भी दिक्कत हो रही है तो हमारे इंस्टाग्राम पे आप पूछ लीजिए, कमेंट बॉक्स में आप मैसेज कर दीजिए, उसके बाद हम उस पर वीडियो बना देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, thank you.